जब प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है तो Breast में ऐसे पांच खास बड़े चेंजेस आते हैं जिससे कि आप समझ सकते हैं कि गर्भधारण हुआ है। बाकी के सिम्टम्स आपको नहीं दिख रहे हैं, कोई बात नहीं, अगर आपको Breast में भी ये अपने चेंजेस दिखाई दे रहे हैं तो इससे भी आप समझ सकते हैं कि आप Pregnant हैं। जो ये बदलाव एक बार प्रेगनेंसी कंसीव होने पर शुरू हो जाते हैं तो ये बदलाव फिर पूरी प्रेगनेंसी बने रहते हैं, बल्कि और ज़्यादा इनमें और जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे की तरफ बढ़ती है और इनमें चेंजेस और ज़्यादा दिखने शुरू भी हो जाते हैं। क्या होते हैं वो पांच बड़े बदलाव, आज इस video में हम बात करने जा रहे हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रतिभा और बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने channel best care of pregnancy में। पहला जो खास बदलाव होता है प्रेगनेंसी कंसीव होने पर, जो कि लगभग सभी को फील होता है कि Breast में एक सॉफ्टनेस सी आ जाती है। जब आप Breast को अपने टच करके देखेंगे तो आपको बहुत सॉफ्ट से लगेंगे Breast में, एक सेंसेशन वाली फीलिंग आती है Breast के अंदर, एक मतलब एक अलग टाइप की बहुत फीलिंग होती है जो कि आपको कभी इससे पहले फील नहीं हुई होगी। जो आप Pregnant होते हैं जब आप, तभी इस टाइप के सेंसेशन जो है Breast में होती है। Breast बहुत सॉफ्ट से हो जाते हैं और Breast के अंदर एक सेंसेशन और टेंडरनेस भी आ जाती है। तो ये होता है पहला खास लक्षण। दूसरा लक्षण होता है कि Breast में हैवीनेस आ जाती है। जब आप चेक करेंगे तो जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे की तरफ बढ़ेगी आपको समझ में आएगा कि आपका एक Breast दूसरे Breast से कुछ बड़ा है। ये प्रेगनेंसी में होता है, बहुत सामान्य है। कई बार इस, इसमें लोग लड़का और लड़की वाला भी कनेक्शन लगा के देखते हैं कि ये वाला Breast बड़ा है तो लड़का हो सकता है, ये वाला छोटा है तो लड़की हो सकती है, इस टाइप से भी होता है। तो ये एक प्रेगनेंसी का सिम्टम है कि एक Breast का साइज दूसरे Breast से बड़ा होता है। अगर आपके Breast में ऐसा चेंज दिखाई दे तो भी आप समझ सकते हैं कि गर्भधारण आपका हो गया है। तीसरा लक्षण होता है कि जो निप्पल होते हैं उनमें दर्द शुरू हो जाता है, उनमें उभार आ जाता है। एकदम शुरुआती प्रेगनेंसी का ये लक्षण होता है कि जब आपने एक बिल्कुल कंसीव किया होता है तब ये लक्षण आता है कि निप्पल जो है वो थोड़े से बाहर की तरफ आ जाते हैं और वो टच करने पर दर्द करते हैं। ये बेहद खास सिम्टम होता है। जब आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो जाए तो एक बार चेक करके ज़रूर देखिएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपकी बॉडी में प्रेगनेंसी हार्मोन प्रोड्यूस होना शुरू हो गए हैं और आपके Breast जो हैं वो बेबी को फीड कराने के लिए खुद को धीरे धीरे प्रिपेयर कर रहे हैं। चौथा लक्षण होता है कि निप्पल के चारों तरफ का जो एक ब्लैक एरिया होता है वो और ज़्यादा डार्क ब्लैक हो जाता है। ये भी खास प्रेगनेंसी का लक्षण होता है। डिलीवरी के बाद जब आप देखेंगे तो धीरे धीरे वापस से वो कलर जो है वो हल्का होने लगेगा, वो ब्राउन हो जाएगा, लेकिन प्रेगनेंसी में ये धीरे धीरे और ज़्यादा ब्लैक होता चला जाता है।
और पांचवा और लास्ट लक्षण होता है कि वो जो ब्लैक एरिया है जितना भी निप्पल के पास, उनमें डॉट्स टाइप के, पिंपल्स टाइप के पड़ने शुरू हो जाते हैं और उनमें और ज़्यादा जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे की तरफ बढ़ती है उनमें और ज़्यादा उभार आना शुरू हो जाता है। तो ये पांचवा लक्षण होता है Breast में चेंज होने का। तो ये खास पांच लक्षण होते हैं। पहला लक्षण होता है Breast में सॉफ्टनेस, टेंडरनेस, सेंसेशन। दूसरा लक्षण होता है Breast में हैवीनेस, भारी हो जाना और एक Breast का साइज दूसरे Breast से बड़ा हो जाना। तीसरा लक्षण होता है निप्पल्स का बाहर आ जाना, उनमें दर्द होना। फोर्थ लक्षण होता है कि जो ब्लैक एरिया होता है निप्पल्स के चारों तरफ का, वो और ज़्यादा डार्क ब्लैक हो जाता है। और फिफ्थ लक्षण होता है कि वो जो ब्लैक एरिया होता है उन पर डॉट्स टाइप के, पिंपल्स टाइप के दिखने शुरू हो जाते हैं, जो कि प्रेगनेंसी जैसे जैसे आगे बढ़ती है वो और ज़्यादा क्लियरली दिखने लगते हैं और ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। ये पांच लक्षण प्रेगनेंसी होने पर ही इशारा करते हैं और जब डिलीवरी हो जाती है उसके बाद फिर से वापस से Breast जो है वो नॉर्मल साइज में आ जाते हैं। तो ज़रूर चेक करिएगा, अगर आप Pregnant हैं तो ये बदलाव आपको ज़रूर दिखाई देंगे। एक लक्षण और होता है, लेकिन वो सबके साथ नहीं होता है, कुछ लोगों में होता है कि प्रेगनेंसी कंसीव हो जाने के बाद डेढ़ या दो महीने जब होते हैं आपके, तो Breast से पानी आना शुरू हो जाता है, डिस्चार्ज आना शुरू हो जाता है। इस लक्षण को मैंने उन पांच में इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि ये सबके साथ नहीं होता है, कुछ लोगों के साथ ही होता है। तो अगर Breast से आपके पानी आ रहा है, कोई डिस्चार्ज आ रहा है, तो ये भी प्रेगनेंसी का ही सिम्टम होता है, इसमें घबराने वाली, डरने वाली कोई बात नहीं होती है। तो इस इन लक्षणों पर ध्यान ज़रूर दीजिए। ये लक्षण दिख रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपके Breast जो हैं वो बेबी को Breast फीड कराने के लिए तैयार हो रहे हैं, जो कि प्रेगनेंसी कंसीव होने के साथ ही शुरू हो जाते हैं और डिलीवरी तक ये प्रोसेस चलता है। I hope कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर भी ज़रूर करिएगा अपने ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ, क्योंकि प्रेगनेंसी में Breast में हो रहे इन बदलावों को लेकर काफ़ी सारे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। स्पेशली जो डिस्चार्ज होता है Breast से, जो पानी आता है उसको लेकर बहुत लोग परेशान हो जाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों आ रहा है पानी। तो आपकी एक शेयरिंग से लोगों में अवेयरनेस आएगी और उनकी भी टेंशन खत्म हो जाएगी। चलिए मिलते हैं नए खास वीडियो में किसी नई और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और best care of pregnancy देखते रहिए। Bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. नमस्कार।